उत्तराखंड में आई आपदा को लेकर प्रधानमंत्री ने राज्य के सभी सांसदों से मुलाकात की है। उनसे जाना है कि इस तरीके की वास्तु स्थिति अभी वहां पे है। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है नैनीताल से सांसद Ajay Bhatt जी। सर, कल क्या प्रधानमंत्री से आप लोगों की बातचीत हुई और क्या आश्वासन प्रधानमंत्री की तरफ से मिला?
माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो उत्तराखंड के प्रति काम किया है वो भुलाया नहीं जा सकता है। इतना मनोबल बढ़ा है उत्तराखंड का और देश का साथ में। जैसे ही उन्हें पता लगा कि उत्तराखंड में इतनी बड़ी त्रासदी आ गई है, उसके तुरंत बाद बंगाल की सभा से उन्होंने आह्वान किया और गृह मंत्री जी से और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी से दोनों से बात करी। और बात करने के बाद तुरंत जो काम हुआ ऐसा देखा नहीं, क्योंकि मैं पहले नेता प्रतिपक्ष रहा था। 2013 की आपदा में तीन चार दिन तो ये रह गए, रह गए उस समय कि हम कैसे खोजें। केंद्र सरकार का कोई वहाँ हमको सपोर्ट नहीं मिला उस समय जो मिलना चाहिए था, और राज्य सरकार वही करेगी जो केंद्र कहेगा ऐसे मामले में। तो इस तरह से जो तत्परता माननीय प्रधानमंत्री जी ने और गृह मंत्री जी ने दिखाई वो भुलाया नहीं जा सकता है। हम हमेशा उनके ऋणी हैं। उन्होंने हर हालत में जो चाहिए उत्तराखंड को देने का आश्वासन दिया है। और अभी तो हम सब ये दुआ कर रहे हैं कि जितने लापता लोग हैं वो ठीक सकुशल हमको मिल जाएं। कयास तो अलग-अलग लगा रहे हैं, लेकिन पहाड़ों में ये होता है 2013 में लोग बचाने के लिए पहाड़ों में चढ़ गए थे ऊपर को, और कुछ जीवित मिले, कुछ मृतक मिले, उनकी भी ढूंढ खोज जारी है। तो इस तरह से आप, हम लोग बहुत संतुष्ट हुए हैं जिस तरह से प्रधानमंत्री जी ने एक-एक चीज़ की जानकारी ली और दी। और गृह मंत्री जी आ, स्वयं आ, हर मिनट की वहाँ से सूचना ले रहे हैं। प्रधानमंत्री जी वहाँ निगाह रखे हुए हैं, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं है। और लगातार
अगर बात करें तो क्या कल क्लाउड बर्स्ट के लिए कलर डॉपलर वगैरह भी देने की कुछ बात हुई है?
डॉप्लर तो हमारे वहाँ अभी एक तो आपका यहाँ लगा हुआ है हमारे रामगढ़ क्षेत्र में, प्रधानमंत्री जी ने ही शुरू किया। दूसरा सुरकंडा देवी वाला लग रहा है, वो दो तीन दिनों में हमारा तैयार हो जाएगा। और तीसरा जो हमारा है वो भी हमारा लगभग लगभग लैंसडाउन वाले का भूमि का ट्रांसफ़र होने का काम चल रहा है। तो इस तरह से जो नैनीताल ज़िले में लगाया है वो काम में है, वो फंक्शन कर रहा है। और दो जो सुरकंडा देवी वाला है वो दो तीन महीने में प्रारंभ हो जाएगा। और लैंसडाउन में जहाँ लगना है उसकी भूमि को हस्तांतरण का काम चल रहा है बड़ी तेज़ी से, वो भी हमको लग जाएगा। इस पॉइंट पर भी हमारी बात हुई है।
आपदाओं के लिए जो आवश्यक चीज़ें होती हैं वो सब चीज़ें केंद्र वहाँ करने के लिए तैयार है। अब इतना ही लगा लीजिए कि जैसे ही खबर मिली वैसे ही गृह मंत्री जी ने तुरंत एनडीआरएफ की टीम भेज दी, हेलीकॉप्टर लगा लिए, सारी चीज़ें लगा ली। तो केंद्र कितना संवेदनशील है ये पूरे देश ने देखा और उत्तराखंड तो कभी भूल नहीं सकता है। हम बहुत ऋणी हो गए हैं अपने केंद्र सरकार के माननीय प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी के।
सर, अगर बात करें तो अब उत्तराखंड में जिस तरीके से आपदा आई है उसके बाद अब पर्यावरण को लेकर भी बातचीत होने लगी है। कई लोग कह रहे हैं कि पर्वतीय क्षेत्रों में डैम नहीं लगना चाहिए, इस तरीके के हाइड्रो प्रोजेक्ट नहीं बनने चाहिए। खुद उत्तर उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी ने भी इसका समर्थन किया। उन्होंने कहा मैं पहले भी इस तरीके की चीज़ें कहता आया हूँ।
देखिए, अब विकास की प्रक्रिया आज के ज़माने में ये है कि सतत चलने वाली है। डैम भी आवश्यकता है क्योंकि बिजली चाहिए, लेकिन जो आ, छोटे डैम लगाने की बात है, रन ऑफ द रिवर, ऐसी भी स्कीमें आ गई हैं और कुछ ऐसे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स आ गए हैं कि आप थोड़ी सी चौड़ी गूल में भी उसको डाल देंगे तो बिजली पैदा करता है। ऐसी भी शोध हो गई। हमारे यहाँ के दो तीन ऐसे युवक हैं और इत्तेफाक से वो बाजपुर के ही रहने वाले हैं, जो बड़ा काम कर रहे हैं, जिनको विश्व में भी कई देशों ने जिनको बुलाया है, लेकिन वो उत्तराखंड में या फिर भारत में काम करना चाहते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी तक भी उनकी सूचना गई है और फिर वहाँ से वो हमारे जो इस समय पावर मिनिस्टर हैं यहाँ, उनके थ्रू उनकी वार्ताएं चली। अब वो कहीं-कहीं काम करना प्रारंभ कर दिया है। ऐसी टेक्निक है उनके पास कि अगर थोड़ी चौड़ी भी आपकी गूल है उसमें उसको फिट कर देंगे, या गंगा जी दौड़ रही हैं बहुत स्पीड से उसमें ही वो डाल देंगे तो बिजली पैदा होने लगेगी। इन चीज़ों को भविष्य में देखना पड़ेगा। अब देखिए टिहरी डैम बन गया और यूँ तो और प्रदेशों में इतने बड़े-बड़े डैम हैं तो कुछ कहा तो नहीं जा सकता है। टिहरी डैम आज का थोड़ी बना है, लंबे समय से बन रहा है। बनते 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 जब हम हमारी पहली सरकार आई तब उसकी टनल बंद करी हमने 2000, 2001 में, 2001 में टनल बंद करी। तो अब एकदम से हम ये भी नहीं कह सकते, पर सुरक्षात्मक जो चीज़ें हैं, अब आपका भाखड़ा के लिए आपका बांध है, ऐसे ही देश के अगर हम गिनाएं तो एक से एक राज्यों में सब जगह ऐसे बांध बने हैं। तो वो एकदम से ऐसे मौके में बिल्कुल बंद करो भी नहीं कह सकते हैं और बिल्कुल इतने बड़े बनाओ भी नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि बिजली भी आवश्यकता है आपकी, वो भी चाहिए, भूमि में चाहिए, सिंचाई में चाहिए, पीने को चाहिए, बच्चों को चाहिए, पढ़ाई लिखाई में चाहिए, गर्मियों में एसी चाहिए, जाड़ों में भी आपको हीटर चाहिए। तो तमाम चीज़ें ऐसी हैं कि बिजली से भी काम नहीं चलता है। आपको पता है कि कई संसाधन समाप्त हो रहे हैं और हाइड्रो पावर ही ऐसा है जो अभी लंबे समय तक चलने वाला है।
जो कह रहे हैं वो ठीक है, उनका अपना दृष्टिकोण है, बड़ाई नहीं होनी चाहिए, टूट फूट नहीं होनी चाहिए, खनन पहाड़ों पर नहीं होना चाहिए, जो खनन के लायक जगह नहीं है वहाँ नहीं होनी चाहिए, डायनामाइट वगैरह का सोच समझ के प्रयोग करना चाहिए, ये कई चीज़ें हैं। अब ये एकदम ही बंद कर दो नहीं हो सकता है।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये नैनीताल से सांसद Ajay Bhatt जी, जिनका कहना है कि पर्यावरण को लेकर भले ही लोग चिंता जता रहे हों, लेकिन बिजली के लिए भी डैम और हाइड्रो प्रोजेक्ट की जरूरत है, एकदम से बंद कर दिया जाए ऐसा नहीं हो सकता है। कमिश्नर वीरपाल के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।